Good morning students! St. Thomas English Medium School के और से Class 4 के सबे स्टुडेंस का Hindi सब्जेक्ट में Welcome करती हूँ आशा है कि आप सभी दिवाली वेकेशन के बाद आपका माइन फ्रेश हो गया होगा और आपने बहुत इंजॉई किया होगा और अब फिर से हमें स्टडी करना है हमार को आज हम लेसन नमबर 18 और 19 के के चेप्टर का अभ्यास करेंगे पार्ट 18 इन्हें पैचानिये इस पार्ट में अलग अलग प्रकार के लोगों के बारे में अभ्यास करेंगे हम जानते हैं कि हमें दिन भर में जब मार्केट में जाते हैं बाहर जाते तो अलग-अलग लोगों से हमारा संपर्प होता है जिन पर हम निर्भर है जिनके बिना हम काम नहीं कर सकते इनी सब लोगों के बारे में हम अभ्यास करेंगे धोबी यह धोबी है यहां लोगों के कप्डे धोता है अभी तो लोगों के पास washing machine आ गई है लेकिन उसके पहले जब washing machine नहीं थी तो जब जिन लोग के कपड़े दोने की problem रहती थी तो वो धोबी को कपड़े देते थे और धोबी घाट में कपड़े धुलते थे आज भी बहुत सारे अस्पतालों के कपड़े हैं या बड़ी बड बड़ी कपड़ों को प्रेस करता है और कपड़ों को धोता भी है माली यह माली है यह पोधू को देखभाल करता है यह हार मेर्णी गजरे आदी बनाता है हमने देखा होगा बगीचे में माली को काम करते माली क्या काम करता है पोधू की देखभल करता है उसके साथ में उनक को खात देता है उनकी कटिंग करता है और उनकी रखवाली भी करता है और यहार वेणी गज्रे आदिक बना कर बेशता भी है तो देखो हमारे जीवन में धोबी का भी काम है धोबी हमारे कपड़े प्रेस करके देता है धोबी कपड़े धोता है माली जो है पोदु को संभालत है खाट डालता है दवाईय डालता है ओर हरियाली को लाता है कुम्भार है जो मिठ्टी के बरतन को बनाता है और साथ में खिलोने भी बनाता है ये जो है मिट्टी के बर्तनों के अंतर मट्के को सुरहाई को बनाता है, मट्के से हमें ठंडा पानी पीने को मिलता है, जो नैश्रल ठंडा होता है, बीना फ्रीज का और हमें वो बहुत मीठा लगता है, तो कुम्भार जो है मिट्टी के बर्तन बनाता है, अगर कुम्भार को तो हमें मट्का नहीं मीलेगा dess giveaway का है हार वेक्ति का हमारे जीवन में महत्पुन स्थान है जो हमारी हेल्प करते हैं मोचि या मोचीहे यह चपपल जूते बनाता है और उनकी मरमब भी करता है मतलब मोची जो जो है चपपल जूते को बनाता भी है और जो पूट जाते हैं, उनको सिलता भी है, वो सुधारता भी है, और ये लोग बहुत अधिक कम कीमत में भी हमारी सेवा, हमको सेवा प्रधान करते हैं, लोग 10 रुपे के लिए भी लड़ाई करते हैं, लेकिन आपको सोचना चीए, उसको कितना कम काम मिलता है, तो अकर वो मांगत है, तो हमें दे देना चाहिए, अब नाई, ये नाई है, ये नाई जो है, बड़े के बच्चों के सब के बालों को काटता है, उनको बनाता है, सवारता है, इसे हजाम भी कहते हैं, आज कल तो बहुत सरे स्टाइलें आ गई बोईस की, तपेली कर्ट, ये कर्ट, तो जो ना है, स्टाइल वाले बालों को बनाता है, और आपको सुन्दर बनाता है, बच्चों, तो ये नाई है, अब दर्जी, ये दर्जी है, ये दर्जी कपड़े सिलता है, और कपड़े, कपड़े सिलकर लोगों को स्टाइलिश बनाता है, लोहार, यह लोहार है, यह लोहे की चीज़े बनाता है, जिसे शांशी है, चिम्टा है लोहे का, लोहे का तवा है, फिर आप देख सकते हैं पकड़ है, पिंची से, बहुत साई चीज़े हैं, जो यह बनाता है और लोगों की सेवा करता है सुनार ये सुनार है ये सोने चांदी के गहने बनाता है आपके मम्मी दादी तब सुन्दर सुन्दर गहने पैंते तो कौन बनाता है ये सुन्दर सुन्दर गहने सुनार बनाता है और मम्मी और दादी और नानी सुन्दर सुन्दर दिखने लगते हैं हलवाई, यह हलवाई है, यह तरह तरह की मिठाईयां बनाता है, और सभी के मुँए पानी आ जाता है, मम्मी यह मिठाई खाना है, मम्मी वो मिठाई कहा है, हलवाई तरह तरह की मिठाईयां बनाता है, और हमेरे मुँख को मिठास पैदा करता है, हमें मिठा खाना पसंद आत करता है पंसारी किय क्या क्या काम करता है यह पंसारी जिसकोatar करने की दुकन कभी के सबस्क्राइब कर सब चीज़ें मिल जाती है राजगीर यह राजगीर है यह दिवार चुन्ने मतलब चुन्ने मतलब बनाने का और मकान बनाने का काम करता है और इसके काम से क्या होता है घर बनते हैं और यह बहुती सुंदर कलाकारी करता है और घरों को बनाता है किसान ये किसान ये खेती करके अनाज पैदा करता है और अनाज से हमें जो अनाज हम खाते हैं यहू है चावल है डाले है सबजिया है ये कौन पैदा करता बच्चों ये फार्मर किसान पैदा करता है और ये सुबह उठके जाता है सुबह बहुत जल्दी उठके चला जाता है और फिर राद शाम को आता है, बहुत मेनत करते से बोलते हैं, हमें खाने को वैस नहीं करना है, खाने को फेकना नहीं है, और छोड़ना भी नहीं चाहिए, जितना खाना है, उतना ही खाना खाना चाहिए, सोचो किसान लोग कितनी मेनत करते हैं, उसके आपको पैरेंस कितनी मे उतना ही खाना खाना चाहिए अब पाट 19 लेसन नमबर 19 मेरी साइकल इसका नाम है रोमील यह बच्चा बता रहा है अपने बारे में मेरा नाम रोमील है मेरे पास एक साइकल है यह साइकल मुझे अपनी वर्षगाड पर मिली है यह जो बच्चा है इसका नाम रोमील है यह कहता है कि मेरे पास एक साइकल है यह साइकल मुझे वर्षगाड पर मिली है वर्षगाड मतला जनम दिन बर्थ डे पर इसको पिताजी ने मुझे यह उपा बन गई, cycle पर बैड़ कर मैं स्कूल जाता हूँ, cycle पर बैड़ कर गुमना मुझे बहुत पसंद है, cycle की दोड में मुझे इनाम मिल चुका है, मैं उसे पवन परिखेता हूँ, जब वह जब चलती है, तब हवा से बात ने करती है, मेरी cycle मुझे बहुत प्रिय है, रोमिल क्या कह रहा है कि जो मेरी साइकल है वो मेरी मित्र बन गई है अभी तो बच्चों की मित्र कौन बन गया है मोबाइल बन गया है टीवी भी नहीं रहा है अभी तो बहुत ज़्यादा बच्चे लोग मोबाइल देखने पसंद करते हैं और ममी डाठती है पापा डाठते जो हमारे लिए harmful नहीं हो तो रोमिल बोलता है cycle जब से मुझे मुझे मिली है वो मेरी दोस बन गई है वो मेरी friend बढ़ गई मैं cycle पर बैठ कर स्कूल जाता हूं अभी तो हम करोना वायरस है तो बाहर नहीं निकल सकते हैं लेकिन हमें कुछ games घर में खेल सकते हैं कुछ लिक सकत हैं राइटिंग सुधार सकते हैं तो ऐसे बोलता हो मिल कि मुझे मेरी cycle से दोस्ती हो गई है और मुझे cycle पर बैठ की घुमना बहुत पसंद है cycle की दोड़ में मुझे इनाम मिल चुका है मैं उसे पवन परी कहता हूं मतलब उस cycle से इतनी दोस्ती हुए कि साइकल की दोड़ भी जीती है और इसने उसका नाम पवन परी रखा है ओ केता है जब वो चलती ना तो ऐसा लगता है कि हावा से बाते करती इसलिए मुझे मेरी cycle बहुत प्रीय है आया समझ मैं मेरी cycle आप कोश्ट से उच्छी शब्चुन कर खाली जगह भरिए यह cycle मुझे अपनी वर्ष गा मुझे बहुत पसंदे cycle की दोड में मुझे इनाम मिल चुका है जब वह जब चलती तब हवा से बाते करती है तो पहले में आया फिलप्स में वर्ष गार्ड सेकेंड में घूमना थर्ड में इनाम फॉर्थ में हवा इससे आप अपनी नोट बुक में लिखें और याद करें निमलिक शब्दों के उत्तर लिखिए रोमिल को cycle किस ने दी थी रोमिल को cycle उसकी पिता जी ने उसकी वर्ष गार्ड पर दी थी रोमिल cycle पर बैठ कर कहा जाता है रोमिल cycle पर बैठ कर school जाता है रोमिल ने cycle का नाम क्या रखा है तो रोमिल ने cycle का नाम पवन परी रखा है पवन मतलब हवा के साथ परी बहुत तेज दोड़ना उड़ना मतलब cycle कब हवा से बात ही करती है cycle जब चलती है तो वह हवा से बाते करती है इन सबी questions and answers को आपको अपनी notebook में लिखना है सुन्दर writing में और learn करना है Thank you